साथियों, आज मैं हिंदुओं के विवाह पर कुछ चर्चा करूँगा। साथियों, विवाह एक संस्कार है। इस संस्कार को लोगों ने एक प्रकार से तमाशा बना रखा है। साथियों, आपने देखा होगा कि इस विवाह संस्कार का जब प्रारंभ होता है तो लगभग देखने में आता है कि दहेज से होता है। लड़के वाले लड़की वालों से दहेज की मांग करते हैं, सूची बनाते हैं, वो भी लिखित में, दो पन्नों में, एक लड़के के पास, एक लड़की के पक्षकार के पास, जिसमें दस लाख का दहेज, पाँच लाख का खाना, घड़ी, गले की चैन और जाने क्या क्या अंगूठी पहनाई। साथियों, आपने देखा होगा कि अक्सर लड़के पक्ष के हों या लड़की के पक्ष के हों, अरे गहरे को कार्ड पकड़ा देते हैं, नमस्कार दुआ सलाम है उसे भी बुलाते हैं, विवाह के नाम पर भीड़ इकट्ठी करते हैं और जो आगंतुक आते हैं उनसे लिफाफे लेकर वो लिफाफा देते हैं और उनसे लिफाफे लेकर उसका पूरा हिसाब किताब बनाते हैं ताकि यह हिसाब किताब आगे चलता रहे, किससे कितना लिया और किसको कितना देना है। भोज में भीड़ बढ़ाते हैं, सड़कों पर बारात निकालकर सड़कें जाम कर देते हैं, शोरगुल मचाते हैं, ध्वनि प्रदूषण करते हैं और ये सब कुछ विवाह का आज एक अनिवार्य हिस्सा बन गया है। साथियों, क्या यही विवाह संस्कार है? बेटी की शादी न होकर लगता है कोई सजा हो गई, और यह तब से शुरू होता है जब से बातचीत यानी रिश्ता लगता है, यानी रिश्ता आता है। कभी लड़की के घर लड़के के पक्ष के तरफ के लोग आ रहे हैं, ननद आ रही हैं, जेठानी आ रही हैं, कभी चाची सास आ रही हैं, तो कभी मुमानी सास आ रही हैं। सब टोलियां बना बना के आते हैं और बेटी की माँ चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट लिए हुए सब कुछ झेलती है, सबको आले से आला खाना पेश करती है, सबका अच्छी तरह से वेलकम करती है। फिर जाते समय सब लोगों को पाँच पाँच सौ रुपये वो भी दिए जाते हैं। उसके बाद आता है मंगनी। बारात के आदमी तय होते हैं, पाँच सौ लाएंगे, आठ सौ लाएंगे, एक हजार लाएंगे। क्या साथियों यही विवाह संस्कार है?
और होता क्या है कि किसी कोने में एक मंडप बना के रात में उसी का विवाह हो जाता है, कुछ देखते हैं और कुछ नहीं देखते हैं, हो गया विवाह संस्कार हो गया। इन अनावश्यक रस्म रिवाजों को कब कब खत्म करेंगे हम लोग? हम लोग कब जागरूक होंगे और विवाह को एक पवित्र संस्कार मानकर उसे पूरा करेंगे? अक्सर देखा गया है कि वर पक्ष को वधू पक्ष अपने शहर बुलाता है, लेकिन सारे कार्यक्रम घर पर न कर कर बारात घर पर करते हैं। लेकिन बात करेंगे कि लड़की की शादी लड़की के घर आंगन में होनी चाहिए। हम देखते हैं कि घर में जगह की कमी होती है, इसलिए बारात घरों का इस्तेमाल होता है, फेरे भी वहीं होते हैं। और साथियों, इस तरीके से जो विवाह का जो संस्कार है उसको एक तरह से रस्म अदायगी बना दिया गया। मुख्य ध्यान उनका खाने पीने इन सब बातों में होता है, मनोरंजन में। वर पक्ष चाहता है कि सारे कार्यक्रम उसके शहर में हो, और जब इस प्रकार की खींचतान होती है, लड़की वाला अपने शहर में और लड़का वाला अपने शहर में, तो हम देखते हैं कि कभी-कभी जिदबाजी में रिश्ते बनने से पहले ही टूट जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। कारण बनता है बारातियों की भीड़। देखा गया है कि वधू पक्ष भी अपने जनातियों की भीड़ बढ़ाने में आगे रहता है, लेकिन वर पक्ष से मांग करता है कि 10 या 15 बारातियों की ही वहां पर अगवानी करनी पड़े। यह पिछड़ी सोच को बदलने में ही भलाई है। विवाह को एक संस्कार मानकर इसे सुविधायुक्त स्थान पर किसी एक जगह दोनों निकट परिवार के लोग मिलकर अच्छी तरह से इस पवित्र रिश्ते का सम्मान करें और इसे संपादित करें। सार्वजनिक भोज दोनों पक्ष अपने साधन के अनुसार दूसरे तिथियों में अपने अपने तरीके से अपने अपने स्थान पर कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। ये उनकी इच्छा और उनकी आर्थिक क्षमता पर निर्भर करेगा और वो किस तरह से क्या करते हैं ये उन पर स्वेच्छा से होगा। अतिथि का सम्मान करें, न कि उसके लिफाफे में उसकी जेब देखें और लिफाफे का लोभ करें। आपके घर पे, आपके संस्कार में आपने किसी अतिथि को बुलाया है, उसकी आप जितनी सेवा आओ भगत कर सकते हैं उतनी सेवा आओ भगत करना चाहिए। हाँ, भेंट स्वरूप कुछ फूल, गुलदस्ते, माले, ये सब हो सकता है।
अतिथि का सम्मान करना ही सबसे महत्वपूर्ण है। ध्वनि प्रदूषण न करें, स्वच्छता का ध्यान रखें और भोजन का एक दाना भी कचरे में न जाने दें, यह ध्यान रखें, क्योंकि यह अन्न देवता है। न तो रात्रि जागरण करें, न किसी को कराएं। सारे कार्यक्रम आप सुबह छह बजे से लेकर रात्रि दस बजे के बीच आराम से पूर्ण कर सकते हैं और यह खराब भी नहीं है शास्त्रों के अनुसार, ताकि हर माता पिता अपनी बेटी को इज्जत और सम्मान से विदा कर सके। साथियों, आपके घर में जो बेटी आई है वही महत्वपूर्ण है। उसके साथ धन या और किसी प्रकार का लोभ ना करें। साथियों, इसी से जीवन बनेगा, इसी से जीवन सुखमय संपन्न होगा। आओ हम लोग चलें एक बदलाव की ओर। इन्हीं शब्दों के साथ अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।